तो काफी लेट हो गया इसका रिव्यू करने में। वैसे भी 20-25 से ज्यादा लोग देखते भी कहाँ हैं। खैर छोड़ो इसको, बात करते हैं आश्रम के सीजन थर्ड के बारे में। MX Player की सबसे ज्यादा हिट सीरीज में इसको कह सकता हूं कि भैया सबसे ज्यादा लोग इसी का वेट कर रहे थे MX Player के ऊपर। मतलब और भी काफी सीरीज हैं जिनका लोग वेट कर रहे हैं, लेकिन MX Player की अगर बात करूं तो इन्होंने अपनी जो धाक जमा रखी है वो आश्रम वेब सीरीज से ही जजा रखी, मतलब बना रखी है। खैर इसके थर्ड सीजन के अंदर टोटल 10 एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एपिसोड की जो लेंथ है वो तकरीबन 40 मिनट के आसपास रखी गई है। स्टोरी की बात कर लेते हैं, जो हमने सीजन 1 सीजन सेकंड के अंदर जैसे हमें देखने को मिला कि जो पम्मी पहलवान है उसको जो Baba Nirala है उसकी सच्चाई जब पता चलती है तो वो आश्रम से निकलने में कामयाब हो जाती है। अब फाइट ये है कि वो जो Baba Nirala है उसको मारना चाहती है, लोगों को उसको सच्चाई बताना चाहती है, और जो Baba Nirala है वो पम्मी पहलवान को वापस अपने आश्रम में लाना चाहता है जिंदा, क्योंकि वो उसके प्यार में मुग्ध, मंत्र मुग्ध हो चुका है। ऐसी चीजें हमें इसके सीजन थर्ड के अंदर हमें देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ इसके अलावा जो पॉलिटिक्स का, राजनीति का एक गेम हमें देखने को मिल रहा है कि जो निराला है, जो Baba Nirala है, वो कभी किसी की गोद में जाके बैठ रहा है, कभी किसी की गोद में जाके बैठ रहा है, ताकि वो अपनी पावर को बरकरार रख सके, अपने आप को एक तरीके से, जैसे इसमें जो बाबा से भगवान का जो दर्जा इसमें देखने को हमें मिल रहा है, उसकी इमेज को और ज्यादा ग्लोरीफाई हमें देखने को मिल रहा है, वो उसको बरकरार रख सके। तो ये चीजें भी हमें इसमें देखने को मिली हैं। खैर अगर सीजन 1 और सीजन सेकंड की अगर मैं बात करूं तो वो काफी ज्यादा इंपैक्टिव, मतलब इफेक्टिव थे, हमें थोड़ा बहुत पावरफुल वहां पर लगता है। जो थर्ड सीजन है उसके अंदर स्टोरी हमें ऐसे देखते हैं कि मतलब उसको खींचा गया है, आई I mean mean, हमें कहीं पर लगेगा ही नहीं कि स्टोरी आगे बढ़ी है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं बात करूं करेक्टर, जो Bobby Deol का जो करेक्टर है वो आप फर्स्ट दो सीजन में अगर कंपेयर करके देखते हैं, उसमें जैसा उसको क्लेवरनेस, मतलब कि जैसे उसकी तेज बुद्धि देखने को मिल रही है, बहुत पावरफुल उसको अंदर में देखने को मिल रहा है, तो वो जैसी उसकी इमेज थी फर्स्ट और सेकंड सीजन में, वो थर्ड सीजन में गायब है, रबड़ की तरह खींचा गया है। जिस तरीके की यूज, मतलब कि जिस एपिसोड की जरूरत नहीं थी या जिन चीजों की जरूरत नहीं थी उन चीजों को इसके अंदर जानबूझकर धक्के से वो चीजें डाली गई हैं। और इसके अंदर थर्ड सीजन में कोर्ट रूम ड्रामा भी हमें देखने को मिलता है। जितने भी मैंने अब तक कोर्ट रूम ड्रामा देखे हैं उसमें सबसे खराब जो मैं कह सकता हूं कि वो आश्रम वेब सीरीज के थर्ड सीजन में मुझे देखने को मिला। कोई ढंग के डायलॉग नहीं है, कोई ढंग का ड्रामा या सीन हमें देखने को नहीं मिलता इस थर्ड सीजन के अंदर। तो बहुत ज्यादा निराशा हुई इस थर्ड सीजन को देखने में। साथ साथ जो Darshan Kumaar जिन्होंने प्ले किया है उजागर सिंह जो इंस्पेक्टर है उसका, तो वहां पर उनको भी बहुत एक तरीके से पीछे एक बैकवर्ड तरीके से हमें देखने को मिला है। उन्होंने स्पोर्टिंग के तौर पे वहां पर काम किया है, उनका कोई मेन इफेक्टिव रोल इसमें नहीं हमें सामने आया है। तो वो चीज देखकर हमें काफी ज्यादा बुरी लगी।
और पम्मी पहलवान की अगर हम बात करें तो वही अपना उसको कभी कुछ टाइम देना, उसको मतलब ज्यादा डायलॉग हमें इसमें नहीं देखने को मिल रहे हैं। जो चीज इसमें आनी चाहिए थी या जिसका हम वेट कर रहे थे कैसे इसकी सच्चाई सामने आएगी या फिर कुछ और ज्यादा तड़कता भड़कता चीजें हमें देखने को मिलेंगी, वो इसमें नहीं है। हाँ, तड़कते भड़कते में इसमें जिस्मानी प्रदर्शन एक तरीके से ऐड किया गया है। वही जो गाली गलौज जो मेन यूएसपी है इस सीजन की या फिर इन तीनों सीजन की या फिर इस मेन सीरीज की, कि भाई जैसे गाली गलौज दिया जाएगा, सेक्सुअल चीजें इसके अंदर देखने को मिलेगी, अंग प्रदर्शन हमें देखने को मिलेगा, तो जो मेन यूएसपी है उसी के दम पे इसको आगे बढ़ाया गया है। और इसका एक प्रोमो हमें देखने को मिलता है सीजन फोर के अंदर। हाँ, उसको देखकर लगा है कि कुछ चीजें अब आएंगी, बढ़िया आएंगी, उसमें इंटरेस्ट आएगा। लेकिन थर्ड सीजन में यार बहुत सारी ऐसे एपिसोड थे जिनकी बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी, उनको कट कर सकते थे, ना ही दिखाते, या फिर फोर्थ सीजन के अंदर आप जो भी इंटरेस्टिंग चीज लेकर आने वाले हो उसका थोड़ा बहुत चीजें या फिर थोड़े बहुत एपिसोड इस थर्ड सीजन में डाल देते जिससे ये और ज्यादा इंटरेस्टिंग बनता। अब जैसे सेकंड और फर्स्ट सीजन के अंदर हमने निराला है, जैसे Baba Nirala है, उसको हमने देख लिया है कि भाई उसकी बहुत ज्यादा पावर, उसके पास पावर है बहुत ज्यादा, वो एक तरीके से धाक जमा के बैठा है अपने एरिया के अंदर, लोग बहुत उसकी उसके ऊपर ट्रस्ट करते हैं, बहुत उसका कहा मानते हैं, पुलिस उसके सामने कुछ नहीं बोलती है। वही सेम चीजें थर्ड सीजन में देखने को मिली हैं जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। थर्ड सीजन में बस उस चीज को और ज्यादा ग्लोरीफाई किया गया है। भाई साहब वो चीजें हम देख चुके हैं तो उसको दोबारा से रिपीटेड क्यों कर रहे हो? हमें नई चीजें देखने को चाहिए, वो चीजें दिखाओ। मैं कुल मिलाकर अगर एक बात कहूं तो हाँ, इस सीजन में कुछ ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है, चीजें इसके अंदर कट की जा सकती थी। फोर्थ सीजन जो इसे में इसका एक प्रोमो देखने को मिल रहा है जो 2023 में आएगा, अब उसका और ज्यादा वेट करना, तो ये कहीं ना कहीं एक निराशाजनक चीजें मुझे लगी इस सीजन को देखकर। हाँ, इसमें थोड़ी बहुत जो चीजें मुझे अच्छी लगी कि भाई जो इसमें Baba जो निराला जो बना है उसके पीछे जो मोंटी है उसके पीछे की क्या कहानी है, वो थोड़े बहुत फ्लैश बैक में जाकर उसकी कहानी भी हमें दिखाई जाती है, तो वो एक इंटरेस्टिंग पार्ट लगा, उसको देखकर काफी अच्छा लगा कि हाँ इसमें करेक्टर थोड़ा बहुत डेवलपमेंट हमें देखने को मिली है, वो अच्छी चीज है। लेकिन पूरा एक ओवरऑल 10 एपिसोड आप देख रहे हो सिर्फ इतनी सी चीज के लिए जिसमें कहानी आगे नहीं बढ़ रही है, तो वो बहुत ज्यादा निराशाजनक है। तो मेरी तरफ से इस सीजन को मैं देना चाहूंगा, थर्ड सीजन को मैं देना चाहूंगा फोर आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने ये सीजन देखा है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसा लगा और आपको कितनी ज्यादा उम्मीदें हैं फोर्थ सीजन से। तो अपना टोटल रिव्यू व्यू जो भी है कमेंट सेक्शन में लिख देना। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।